पेरिस ओलंपिक में गुरुवार को हॉकी की स्पर्धा में भारत का मुकाबला दुनिया की नंबर एक टीम बेल्जियम से हुआ। हाफ टाइम तक बढ़त बनाए रखने के बाद भारतीय टीम ये मुकाबला जीत नहीं सकी। लेकिन भारतीय टीम की आगे क्या संभावनाएं हैं, इस पर हमारी चर्चा होगी। इस मैच में भारतीय टीम से कहां चूक हुई और किन खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया, ये सारी चीजें आपको बताऊंगा। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। पेरिस ओलंपिक में गुरुवार को भारत और टोक्यो ओलंपिक के गोल्ड मेडलिस्ट बेल्जियम के बीच मुकाबला हुआ और जैसा मैंने आपको इस मैच के पूर्व जो कार्यक्रम किया था उसमें कहा था कि बेल्जियम की टीम अब वो बेल्जियम की टीम नहीं है जो वो सात आठ दस साल पहले हुआ करती थी। पिछले चार पांच सालों में बहुत कुछ बदल गया है और वो इस मुकाबले में भी देखने को मिला। हालांकि इस मैच से पहले जो बेल्जियम ने मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से खेला था तो उसमें ऑस्ट्रेलिया को 6-2 से पराजित किया था, मतलब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आधे दर्जन गोल उसने लगा दिए थे। लेकिन भारत के साथ जो उसका मुकाबला हुआ वो कांटे का मुकाबला हुआ और इसलिए मैं कह रहा हूं कांटे का मुकाबला हुआ क्योंकि हाफ टाइम तक भारत की हॉकी टीम ही लीड कर रही थी। हालांकि पहले क्वार्टर में दबदबा पूरी तरह से बेल्जियम का ही रहा, लेकिन दूसरे क्वार्टर में 18वें मिनट में भारत ने गोल करके मैच में बढ़त बना ली। अभिषेक ने ये गोल किया था, टॉप ऑफ द डी पर उन्होंने गेंद रिसीव किया, वहां पर बेल्जियन डिफेंडर से जो गलती हुई उसका फायदा उठाया और फिर एक दनदनाता शॉट लगाया और भारतीय टीम एक शून्य से आगे हो गई। हाफ टाइम तक यही स्कोर था, लेकिन हाफ टाइम के बाद जब बेल्जियम की टीम उतरी तो लगा कि वो इक्वलाइजर ढूंढ रही है और लगभग तीन मिनट बाद ही उसे इक्वलाइजर मिल गया। मतलब कि तैंतीसवें मिनट में बेल्जियम ने बराबरी कर लिया एक एक गोल की और इसके बाद चौवालीसवें मिनट में उसने बढ़त भी बना ली दो एक की। तो आप कह सकते हैं जो तीसरा क्वार्टर रहा वो भारत के लिए बेहतर नहीं रहा और भारतीय टीम यही मुकाबला हार गई। हालांकि चौथे क्वार्टर में जब खेल खत्म हो रहा था उसके दो मिनट पहले जब भारत को पेनल्टी कॉर्नर मिला तो पिछले मैचों की याद आ गई, जब न्यूजीलैंड के खिलाफ उनसठवें मिनट में पेनल्टी कॉर्नर बाद में पेनल्टी स्ट्रोक में कन्वर्ट हुआ था और हरमनप्रीत ने मैच जिता दिया था। और इसी तरह से जो अर्जेंटीना के खिलाफ जो है हरमनप्रीत ने इक्वलाइजर किया था। तो वो दो यादें थी, तो लग रहा था कि भारतीय टीम जो है वही काम करने जा रही है, चूंकि दो मिनट पहले पेनल्टी कॉर्नर मिला। लेकिन बेल्जियम की टीम दुनिया की नंबर वन टीम है, तो उसके डिफेंडर भी उतने ही जो हैं मजबूत हैं, एक किलेबंदी करके रखते हैं और उस जो पेनल्टी कॉर्नर पर जो शॉट लिया गया उसे क्लियर कर दिया और भारतीय टीम को गोल करने का अवसर नहीं दिया। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस मुकाबले में भारतीय टीम को गोल करने के उतने अवसर नहीं मिले। अगर उनको कन्वर्ट कर दिया जाता तो स्कोर लाइन कुछ और होता, भारत के पक्ष में होता। विवेक सागर ने चांस मिस किया। इसके अलावा अगर आप बात करें तो संजय को एक मौका मिला था, बिल्कुल जब उस समय बेल्जियम की टीम दो एक से आगे थी, लेकिन संजय ने बिल्कुल उसका मिस कर दिया और उसका जो है भारतीय टीम को फायदा नहीं मिला, नुकसान पहुंचा, भारतीय टीम जो है बराबरी नहीं कर सकी और अंततः जब फाइनल हुटर बजा तो भारतीय टीम एक के मुकाबले दो गोल से पीछे थी और यही फाइनल स्कोर रहा। बेल्जियम ने भारतीय हॉकी टीम को दो एक की शिकस्त देकर पूरे तीन अंक अर्जित कर लिए और अब उसके बारह अंक हो गए हैं, वो क्वार्टर फाइनल में पहुंच चुका है। लेकिन देखिए, भारतीय टीम भी क्वार्टर फाइनल में जो है वो क्वालिफाई कर चुकी है। भले ही इस मैच का परिणाम भारत के पक्ष में नहीं आया, लेकिन क्वार्टर फाइनल के लिए वो क्वालिफाई कर चुकी है। बस वो पोजीशन वाली एक बात है और अगर ये मुकाबला भारतीय टीम जीत जाती तो उसे अपने ग्रुप में जो है अच्छी पोजीशन मिल जाती, तो क्वार्टर फाइनल का जो मुकाबला होता वो कमजोर टीम के साथ होता। अभी भारत का ऑस्ट्रेलिया के साथ मुकाबला बचा है जो कि शुक्रवार को होना है, तो उस मुकाबले में भारतीय टीम जीत हासिल करना चाहेगी ताकि वो इस पुल में दूसरे स्थान पर रहे और उसे अपेक्षाकृत कमजोर प्रतिद्वंद्वी क्वार्टर फाइनल में मिले। तो देखते हैं क्या होता है, जो कुछ भी होगा वो बताने मैं आपके पास जरूर आऊंगा। अभी आपसे अनुमति चाहूंगा, इजाजत दें, नमस्कार।
पेड़ा नगरी घोरमारा का 70 वर्षों का विश्वास, सुखाड़ी मंडल पेड़ा भंडार एवं सुखाड़ी मंडल गार्डन एवं रूबी रेस्टोरेंट बम श्रद्धालुओं के लिए सेवा में सदा तत्पर है। गाय के शुद्ध दूध से निर्मित शुद्ध पेड़ा, शुद्धता की गारंटी। प्रोपराइटर रोहित मंडल के लिए श्रद्धालुओं का विश्वास ही आशीर्वाद। जय बाबा वैद्यनाथ, जय बाबा बासुकीनाथ।
घर के लिए ग्रोसरीज की जरूरत हो या चाहिए फल और सब्जी, डेयरी या बेकरी प्रोडक्ट्स चाहिए या beverages, snacks and branded foods चाहिए हो या ब्यूटी प्रोडक्ट्स, अब इनके लिए अलग अलग दुकानों की तलाश हुई खत्म, क्योंकि रांची में खुल गया है केस्टो मार्ट, जो रखे आपका और आपके बजट का ख्याल। हर सामान पर पाँच प्रतिशत की छूट, होम डिलीवरी की सुविधा भी। आज ही पधारें Kesto Mart, one stop solution for every customer's requirements. Call nine one five three nine eight nine three three nine.
पांच राज्य, इकसठ शहर, 150 प्रोजेक्ट और एक वास्तु विहार।
नई सोच, नया घर, बनाए रखिए अपना प्यार, सेवा में है वास्तु विहार।